जय हिंद साथियों, सामान्य ज्ञान से एक और उपयोगी वीडियो जिसमें हम भारत में जनसंचार, डाक, रेडियो और टेलीविज़न दोस्तों इन सभी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं फुल टू फाइनल। ठीक है, शुरू से आखिर तक भारत में और विश्व में दोनों में दोस्तों हम लेकर चलेंगे। ठीक है, भारत में जनसंचार, डाक, रेडियो और टेलीविज़न। दोस्तों इसका ये जो नोट्स है यदि आपको चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों पीडीएफ इसकी मैंने डाल रखी है, वहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं। सभी महत्वपूर्ण और उपयोगी क्वेश्चन दोस्तों इसमें मैंने शामिल कर रखे हैं। रोज़ाना ऐसे ही लेटेस्ट वीडियोस पाने के लिए आज ही हमारे YouTube चैनल को दोस्तों ज्वाइन कीजिएगा। ठीक है, रेड बटन को टिक कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे डाक सेवा के बारे में, यानी कि इंडियन पोस्ट ऑफिस के बारे में या इंडियन पोस्ट के बारे में। दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि डाक होता क्या है। देखिएगा, यदि आपको कोई भी अपने मतलब कोई भी अपनी वस्तु किसी दूसरे स्थान पर पहुंचानी हो, ठीक है, तो आप डाक का सहारा ले सकते हैं दोस्तों। डाक के माध्यम से ये वो पहुंचाई जा सकती है। देखिएगा, भारतीय डाक सेवा भारत सरकार द्वारा इंडिया पोस्ट या भारतीय डाक के नाम से काम करती है। तो ये भी पूछ सकता है भारतीय डाक सेवा किसके नाम से काम करती है, एक तो इंडिया पोस्ट या फिर भारतीय डाक के नाम से काम करती है। इस सेवा ने, ठीक है, इस सेवा ने भारत में संचार के प्रसार में काफ़ी योगदान दिया है। भारतीय डाक एवं तार सेवा से संबंधित ऐतिहासिक तथ्य निम्नलिखित हैं, जो कि आप सभी के लिए दोस्तों यहाँ पर मैंने क्रमानुसार रखे हैं। फुल टू फाइनल आप सभी को इन्फॉर्मेशन सारी की सारी दी जाएगी, जो भी आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा खास होगी। सबसे पहले देखिएगा दोस्तों सत्रह सौ छिहत्तर, ठीक है, सत्रह सौ छिहत्तर में क्या हुआ, बंगाल के पहले गवर्नर, ठीक है, बंगाल के पहले गवर्नर क्लाइव द्वारा भारत में प्रथम डाक व्यवस्था स्थापित की गई। तो आपसे पूछा जाए बंगाल के किस गवर्नर ने भारत में प्रथम डाक व्यवस्था स्थापित की, वो की थी गवर्नर लॉर्ड क्लाइव ने। कब की थी, सत्रह सौ छियासठ ईस्वी में। तो भाई एक क्वेश्चन तो यहाँ से इस प्रकार बन सकता है। अगला देखिएगा, सत्रह सौ चौहत्तर में डाक के क्षेत्र में क्या हुआ, सत्रह सौ चौहत्तर में आ गए दोस्तों कौन, वारेन हेस्टिंग्स। ठीक है, वारेन हेस्टिंग्स ने सत्रह सौ चौहत्तर में, ठीक है, कलकत्ता में प्रथम डाकघर स्थापित किया इकतीस मार्च को। तो आपसे पूछेगा प्रथम डाकघर कब स्थापित किया गया, वारेन हेस्टिंग्स ने दोस्तों कलकत्ता में यह स्थापित किया था इकतीस मार्च सत्रह सौ चौहत्तर को। तो भाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गए। चलिए अगला देखिएगा दोस्तों, मद्रास प्रधान डाकघर की स्थापना कब हुई, तो मद्रास प्रधान डाकघर की स्थापना सत्रह सौ में हुई। सभी से रिलेटेड दोस्तों आप सभी को मैं डिस्कस कराऊंगा। बंबई प्रधान डाकघर की स्थापना सत्रह सौ तिरानवे में हुई, याद रखिएगा। अगला देखिएगा अठारह में तीनों प्रेसिडेंसी को मिलाकर एक अखिल भारतीय डाक सेवा बनाने के अधिनियम को लागू किया गया। तो आपको पूछा जाएगा तीन प्रेसिडेंसियों को मिलाना मतलब मिलाकर अखिल भारतीय डाक सेवा बनाने के अधिनियम को कब लागू किया गया? अठारह में दोस्तों लागू किया गया था। अगला दोस्तों पाँच नवंबर 1850 को कोलकाता और डायमंड हार्बर के बीच तार टेलीग्राम सेवा प्रारंभ हुई। ठीक है, तो आपसे पूछेगा डायमंड हार्बर और कोलकाता के बीच जो टेलीग्राम सेवा या फिर तार सेवा थी वो कब प्रारंभ हुई? पाँच नवंबर 1850 को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखिएगा नेक्स्ट वन, स्टाम्प जो होते हैं ना स्टैम्प्स, इसकी शुरुआत कब हुई दोस्तों? याद रखिएगा अठारह सौ बावन में स्टैम्प्स की शुरुआत हुई। अब अठारह सौ चौवन में दोस्तों क्या हुआ था पोस्ट ऑफिस में? देखिएगा अठारह सौ चौवन में भारत में पोस्ट ऑफिस को प्रथम बार 1 अक्टूबर अठारह सौ चौवन को राष्ट्रीय महत्व यानी सार्वजनिक के पृथक रूप से डायरेक्टर जनरल के संयुक्त नियंत्रण के अंतर्गत मान्यता मिली तथा संपूर्ण भारत में वैध डाक टिकटों की शुरुआत की गई। सरकार द्वारा 1 अक्टूबर 2004 को डाक सेवा यानी डाक सेवा के 150 वर्ष के रूप में मनाया गया। 2004 को भारतीय डाक सेवा की स्थापना 1 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को मानी जाती है। तो आपसे पूछे भारतीय डाक सेवा की स्थापना कब मानी जाती है? 1 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को मानी जाती है, याद रखिएगा। अगला देखिएगा दोस्तों अठारह सौ चौवन में एक और घटना हुई थी, डाक और तार सार्वजनिक किया गया, यानी दो विभाग अतिरिक्त दो विभाग अस्तित्व में आए थे, डाक और तार दोस्तों सार्वजनिक कब किया गया था? अठारह सौ चौवन में डाक तार को सार्वजनिक किया गया था। रेल डाक टिकट सेवा कब आरंभ की गई? तो याद रखिएगा अठारह सौ तिरसठ में रेल डाक सेवा आरंभ की गई थी। अगला, नक्काशीदार लिफाफे की बिक्री कब प्रारंभ की गई? जो नक्काशीदार लिफाफा होता है उसकी बिक्री अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में दोस्तों प्रारंभ की गई थी। अगला देखिएगा नेक्स्ट वन, अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में भारत पार्सल पोर्टल यानी कि अठारह सौ छिहत्तर में भारत पार्सल पोस्टल यूनियन में दोस्तों शामिल किया गया था अठारह सौ छिहत्तर में। ठीक है, तो अठारह सौ छिहत्तर में भारत पार्सल पोस्टल यूनियन यूनियन में शामिल किया गया था। दोस्तों अठारह सौ सतहत्तर में वीपीपी और पार्सल सेवा का आरंभ हुआ था, याद रखिएगा। तो आपसे पूछेगा वीपीपी सेवा कब शुरू हुई थी? अठारह सौ सतहत्तर में। पार्सल सेवा कब आरंभ हुई थी? अठारह सौ सतहत्तर में, याद रखिएगा। नेक्स्ट वन, पोस्ट कार्ड कब आरंभ किया गया? दोस्तों याद रखिएगा पोस्ट कार्ड अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में आरंभ किया गया। मनी ऑर्डर सेवा कब प्रारंभ की गई? अठारह सौ अड़सठ में दोस्तों, सॉरी अठारह सौ अस्सी में मनी ऑर्डर की जो सेवा थी वो प्रारंभ की गई। ठीक है, उन्नीस सौ आठ में दोस्तों क्या घटना हुई थी? उन्नीस सौ आठ के छह सौ यानी उन्नीस सौ आठ में छह सौ बावन देसी राज्यों में से या फिर देसी रियासतों में से 635 राज्यों ने भारतीय डाकघर में शामिल होना स्वीकार कर लिया। तो 1908 में छह सौ बावन देशी राज्यों या रियासतों में से 635 राज्यों, ठीक है, 635 जो राज्य राज्य की रियासत थी उन्होंने डाकघर को दोस्तों या डाकघर में शामिल होने का जो प्रस्ताव था उसे स्वीकार कर लिया। प्रथम एयर मेल, ठीक है, प्रथम एयरमेल सेवा इलाहाबाद से नैनी, ठीक है, डाक से भेजी गई थी कब? 1911 में। तो आपसे पूछेगा प्रथम एयर मेल सेवा किसके बीच, मतलब किस किस के बीच चली थी? पहले इलाहाबाद से नैनी चली थी, ठीक है, नैनी दोस्तों नैनीताल कहाँ पर है आप सभी को पता है, उत्तराखंड में है, ठीक है, और 1911 में ये चली थी। नेक्स्ट देखिएगा अगला, 1914 में प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत में डाक और तार विभाग जो थे दोस्तों उनको मिल गया था, ठीक है। 1914 में प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत में डाक और तार विभागों को मिला दिया गया था, यानी डाक और तार को एक मिला दिया कर मिलाकर कर दिया था 1914 में। अगला इंडियन पोस्टल ऑर्डर का प्रारंभ हुआ 1935 में, इंडियन पोस्टल ऑर्डर प्रारंभ हुआ था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिएगा अगला क्वेश्चन, उन्नीस सौ उनचास में 1 जनवरी, ठीक है, उन्नीस सौ उनचास एक जनवरी को भारत के 9 तार घरों आगरा, इलाहाबाद, कानपुर, पटना, जबलपुर और वाराणसी आदि में हिंदी तार सेवा शुरू की गई। तो हिंदी तार सेवा शुरू की गई थी 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को भारत के 9 तार घरों में, ठीक है, याद रखिएगा। अगला देखिएगा नेक्स्ट है उन्नीस सौ बहत्तर में 15 अगस्त को दोस्तों पिन कोड पद्धति का प्रारंभ किया गया था। तो आपसे पूछेगा पिन कोड की जो पद्धति थी, जैसे कि हमारे यहाँ का जो पोस्ट मतलब पिन कोड है वो बीस बत्तीस जीरो दो है, ठीक है, तो ऐसे ही उन्नीस सौ बहत्तर में पिन कोड की जो पद्धति या प्रणाली थी वो लाई गई थी। डाक जीवन बीमा का प्रारंभ दोस्तों उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था, डाक जीवन बीमा का प्रारंभ। अगला उन्नीस सौ पिचासी में पोस्ट और टेलीग्राम, ठीक है, पोस्ट और टेलीकॉम विभाग पृथक किए गए थे, यानी अलग-अलग किए गए थे पोस्ट और टेलीकॉम विभाग उन्नीस सौ पिचासी में। स्पीड पोस्ट यानी ई एम ई, ठीक है, स्पीड पोस्ट की सेवा कब शुरू हुई? उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है, उन्नीस सौ छियासी में दोस्तों स्पीड पोस्ट की सेवा शुरू हुई। अगला क्वेश्चन देखिएगा, उन्नीस सौ नब्बे में डाक विभाग मुंबई व चेन्नई में दो स्वचालित डाक प्रसंस्करण स्थापित किए गए थे। तो आपसे पूछ लेगा उन्नीस सौ नब्बे में कहां पर दो स्वयं चालित यानी स्वचालित डाक प्रसंस्करण केंद्र स्थापित किए गए? मुंबई व चेन्नई में। अगला, ग्रामीण डाक जीवन बीमा योजना की शुरुआत कब हुई? याद रखिएगा ग्रामीण डाक जीवन बीमा की शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ पंचानवे में, याद रखिएगा। अगला, मीडिया डाक सेवा का प्रारंभ की गई उन्नीस सौ छियानवे में, मीडिया डाक सेवा प्रारंभ की गई थी। आप लोग इसका दोस्तों नोट्स भी ले जा सकते हैं पीडीएफ डाउनलोड करके। अगला देखिएगा नेक्स्ट है, बिजनेस पोस्ट सेवा को कब प्रारंभ किया गया? उन्नीस सौ में बिजनेस पोस्ट सेवा को प्रारंभ कर दिया गया था। उपग्रह डाक सेवा कब शुरू हुई दोस्तों? उपग्रह डाक सेवा उन्नीस में शुरू हुई थी। डाटा डाक व एक्स एक्सप्रेस डाक सेवा कब प्रारंभ हुई? डाटा डाक मतलब डाटा डाक व एक्सप्रेस डाक सेवा प्रारंभ हुई थी उन्नीस सौ निन्यानवे में। ग्रीटिंग पोस्ट कार्ड सेवा कब शुरू हुई? 2000 में दोस्तों ग्रीटिंग पोस्ट कार्ड सेवा शुरू हुई थी। अगला देखिएगा 2001 में इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर सेवा यानी EFT, electronic fund transfer सेवा 2001 में शुरू की गई थी। नेक्स्ट देखिएगा दोस्तों 2002 में जनवरी में, ठीक है, 3 जनवरी को इंटरनेट आधारित ट्रैक एवं टैक्स सेवा की शुरुआत की गई, ठीक है। 2003 में 15 सितंबर को बिल मेल सेवा का प्रारंभ हुआ। तो बिल मेल सेवा का प्रारंभ हुई 15 सितंबर 15 सितंबर 2003 को। अगला देखिएगा नेक्स्ट है 30 जनवरी 2004 को ई पोस्ट सेवा की शुरुआत की गई, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक पोस्ट सेवा या फिर ई पोस्ट सेवा की शुरुआत कब हुई थी? 2004 में 30 जनवरी को। दोस्तों 30 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट देखिएगा 10 अगस्त को दोस्तों लॉजिस्ट पोस्ट सेवा प्रारंभ की गई थी। तो लॉजिस्ट जो पोस्ट सेवा थी वो कब? 10 अगस्त 2004 को प्रारंभ की गई थी। नेक्स्ट वन देखिएगा अगला है आपका 2011 में श्रीनगर के डल झील में तैरता हुआ डाकघर आरंभ हुआ, ठीक है, याद रखिएगा। तो आपसे पूछेगा तैरता हुआ डाकघर कहाँ पर आरंभ हुआ? तो डल झील में आरंभ हुआ था श्रीनगर में, याद रखिएगा। 2013 में 15 जुलाई को तार सिस्टम खत्म हो गया, याद रखिएगा। तो आपसे पूछेगा कि तार सिस्टम कब खत्म हुआ? 15 जुलाई 2013 को तार सिस्टम खत्म हो गया। वर्तमान में संपूर्ण भारत में कितने डाक ऑफिस कार्यरत हैं? तो वर्तमान में दोस्तों जो कार्यरत हैं एक लाख पचपन हजार पंद्रह डाक ऑफिस कार्यरत है, ठीक है। अगला, सार्वजनिक तौर पर डाक सेवा कब प्रारंभ हुई? अठारह सौ सैंतीस में। तो ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, सार्वजनिक तौर पर डाक सेवा कब प्रारंभ हुई? अठारह सौ सैंतीस में। डाक विभाग की स्थापना कब हुई ये पूछेगा तो अठारह सौ चौवन में दोस्तों डाक विभाग की स्थापना हुई थी, याद रखिएगा। पहला डाक टिकट जो कि कलकत्ता में छापा गया था, कब छापा गया? अठारह सौ चौवन में पहला डाक टिकट छापा गया था कलकत्ता में। डाकघर बचत योजना का प्रारंभ कब हुआ? अठारह सौ पिचासी में डाकघर बचत योजना शुरू हुई थी। पिनकोड प्रणाली उन्नीस सौ बहत्तर में लाई गई थी, एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ। स्पीड पोस्ट का प्रारंभ उन्नीस सौ छियासी में हुआ। विदेश संचार निगम लिमिटेड की स्थापना दोस्तों कब हुई थी? तो याद रखिएगा ये विदेश संचार निगम लिमिटेड की स्थापना उन्नीस सौ छियासी में हुई थी। टेलीकॉम मिशन की स्थापना उन्नीस सौ छियासी में हुई, ठीक है। तो आपसे पूछेगा टेलीकॉम मिशन की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ छियासी में। नेक्स्ट, स्पीड पोस्ट या मनी ऑर्डर सेवा कब शुरू हुई? स्पीड पोस्ट और मनी ऑर्डर सेवा उन्नीस सौ अट्ठासी में शुरू हुई। हाइब्रिड डाक सेवा का प्रारंभ कब हुआ? हाइब्रिड डाक सेवा का प्रारंभ उन्नीस सौ पचपन में हुआ था। बिजनेस पोस्ट सेवा का आरंभ उन्नीस सौ सत्तानवे में हुआ और बिल मेल सेवा का आयोजन दोस्तों 2003 में हुआ था। ई पोस्ट की शुरुआत कब हुई थी? ई पोस्ट की शुरुआत दोस्तों 2004 में हुई थी। नेक्स्ट, डायरेक्ट शुरुआत यानी डायरेक्ट की या डायरेक्टर की या डायरेक्ट की शुरुआत 2006 में हुई। और यू आई डी ए आई, ठीक है, परियोजना की शुरुआत कब हुई? ठीक है, तो यू आई डी ए आई की दोस्तों शुरुआत 2011 में हो गई थी। चलिए अब बात करेंगे दोस्तों हम डाक के बारे में, जितनी भी इंफॉर्मेशन जुटानी थी जुटा चुका हूं। अब रेडियो के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ा। चलिए सबसे पहले देखिएगा, 24 दिसंबर 1906 की शाम कनाडाई वैज्ञानिक, ठीक है, रेगिनाल्ड फेंडेंसेंस ने यानी फेंडेंसेंस ने जब अपना वायलिन बजाया और अंटार्कटिक सॉरी अटलांटिक महासागर में तैर रहे तमाम जहाज़ों के रेडियो ऑपरेटरों ने उस संगीत को अपने रेडियो सेट पर सुना। वह दुनिया में रेडियो प्रसारण की शुरुआत थी 24 दिसंबर 1906 को, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, इससे पहले जगदीश चंद्र बसु ने भारत में गुलेलोमो, ठीक है, गुलेलोमो मार्कोनी ने सन 1900 में इंग्लैंड से अमेरिका बेतार संदेश भेजकर व्यक्तिगत रेडियो संदेश भेजने की शुरुआत कर दी थी। ठीक है, तो आपसे पूछेगा व्यक्तिगत रेडियो संदेश भेजने की शुरुआत कब हुई थी? 1900 में इंग्लैंड से अमेरिका बेतार संदेश दोस्तों भेजा गया था, याद रखिएगा। ठीक है, पर एक से अधिक व्यक्तियों को एक साथ संदेश भेजना या ब्रॉडकास्टिंग की शुरुआत दोस्तों 1906 में फर्नांडिस के साथ की गई थी। ठीक है, तो याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए और बात बाकी बीच का छोड़ दीजिए, यहाँ से याद रखिए 1917 में प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत के बाद किसी भी गैर फौजी के लिए रेडियो का प्रयोग निषिद्ध कर दिया गया था, याद रखिएगा, यानी रोक लगा दी थी। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, और औरों पर रोक लगा दी थी। 1918 में ली द फॉरेस्ट, ठीक है, ली द फॉरेस्ट ने न्यूयॉर्क के हाइब्रिड इलाके में दुनिया का पहला रेडियो स्टेशन शुरू किया। ठीक है, तो दुनिया का पहला रेडियो स्टेशन कब शुरू किया गया था? 1918 में। ठीक है, कहां पर दोस्तों ये याद रखिएगा, न्यूयॉर्क के हाइब्रिड इलाके में शुरू किया गया था 1918 में। नेक्स्ट, एक साल बाद ही द ले, द ले फॉरेस्ट ने 1919 में सैन फ्रांसिस्को और मैं दोस्तों क्या हुआ, एक और रेडियो स्टेशन शुरू कर दिया। ठीक है, कहां पर? सैन फ्रांसिस्को में। कब? 1919 में, याद रखिएगा। रेडियो में विज्ञापन की शुरुआत कब हुई? 1923 में रेडियो में विज्ञापन की शुरुआत हुई। नवंबर 1941 में सुभाष चंद्र बोस ने रेडियो पर जर्मनी से भारतवासियों को संबोधित किया था। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि उन सुभाष चंद्र बोस ने कब संबोधित किया था? 1941 में। कहाँ से? जर्मनी से भारतवासियों को संबोधित किया था। चलिए भारत और रेडियो देख लीजिए। अब 1927 तक दोस्तों भारत में भी ढेरों रेडियो केंद्रों की स्थापना हो चुकी थी। 1936 में भारत में सरकारी इंपीरियल रेडियो ऑफ इंडिया की शुरुआत की गई। तो आपसे पूछेगा सरकारी इंपीरियल रेडियो ऑफ इंडिया की शुरुआत कब हुई? 1936 में। ठीक है, याद रखिएगा। जो आज़ादी के बाद ऑल इंडिया रेडियो या फिर आकाशवाणी के नाम से जाना जाता था। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, अपने पहले प्रसंस्करण में उद्घोषक उषा मेहता ने वन पॉइंट सॉरी इकतालीस पॉइंट सात आठ मीटर पर एक अनजान जगह से यह नेशनल कांग्रेस रेडियो स्टेशन है दोस्तों, ये कहा था। नेक्स्ट देखिएगा, 1941 में रेडियो जर्मनी से नेताजी सुभाष चंद्र बोस का भारतीयों के नाम संदेश भारत में रेडियो के इतिहास में एक प्रसिद्ध दिन रहा, जब नेताजी ने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, 1941 में, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस ने जर्मनी से संबोधित किया था। नेक्स्ट देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, इसके बाद 1942 में आज़ाद हिंद रेडियो की स्थापना हुई। तो आपसे पूछेगा आज़ाद हिंद रेडियो की स्थापना कब हुई? 1942 में, जो पहले जर्मनी से फिर सिंगापुर और रंगून से दोस्तों भारतीयों के लिए समाचार प्रसारित करता था। स्वतंत्रता के पश्चात 16 नवंबर 2006 तक रेडियो केवल सरकार के अधिकार में था। धीरे धीरे आम नागरिकों के पास रेडियो की पहुंच के दोस्तों जो विकास था वो हो गया। नेक्स्ट देखिएगा, सरकारी संरक्षण में रेडियो का काफ़ी प्रसार हुआ। उन्नीस सौ सैंतालीस में आकाशवाणी के पास छह रेडियो स्टेशन थे, उसकी पहुंच 11% लोगों तक ही थी, ठीक है। आज आकाशवाणी के पास 223 रेडियो स्टेशन है और उसकी पहुंच 99 सॉरी 99.1% लोगों का तक है या फिर भारतीयों तक है। चलिए अब टेलीविज़न के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। टेलीविज़न का जो प्रसारण था, ठीक है, रंगीन प्रसारण, वो 15 अगस्त 1982 को पहली बार भारत में रंगीन टीवी का प्रसारण किया गया था 15 अगस्त 1982 को। चलिए शुरू से शुरुआत करते हैं। दूरदर्शन का पहला प्रसंस्करण, ठीक है, कब हुआ था? दूरदर्शन का पहला प्रसारण कब हुआ था? 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को दूरदर्शन का पहला, ठीक है, क्या हुआ, प्रसारण हुआ। और दोस्तों इसे प्रयोगात्मक आधार पर आधे आधे घंटे के लिए, ठीक है, प्रयोगात्मक आधार पर आधे घंटे के लिए यानी आधे घंटे के लिए शैक्षिक और विकास कार्यक्रमों के रूप में दोस्तों शुरू कर दिया था। उस समय दूरदर्शन का प्रसारण सप्ताह में सिर्फ तीन दिनों तक आधा आधा घंटे दोस्तों था होता था। तब इसको टेलीविजन इंडिया नाम दिया गया था, याद रखिएगा, ठीक है। बाद में 1975 में इसका नाम, इसका जो नाम था हिंदी नाम दूरदर्शन रख दिया गया। और यह दूरदर्शन नाम दोस्तों इतना लोकप्रिय हुआ कि टीवी का टीवी हिंदी का दोस्तों पर्याय ही बन गया। अगला, शुरुआती दिनों में दिल्ली भर में 18 टेलीविजन सेट लगे थे शुरुआती दिनों में, ठीक है, 18 लगे थे। एक बड़ा ट्रांसमीटर लगा था, तब दिल्ली में लोग इसको कौतूहल और आश्चर्य के साथ देखते थे। इसके बाद दूरदर्शन ने धीरे धीरे अपने पैर पसारे और दिल्ली 1965 में, मुंबई 1972 में, कोलकाता 1975 में और चेन्नई में भी 1975 में दोस्तों इसके प्रसारण की शुरुआत कर दी, ठीक है, याद रखिएगा। शुरुआत में तो दूरदर्शन यानी टीवी दोस्तों दिल्ली और उसके आसपास के कुछ क्षेत्रों में ही देखा जाता था। दूरदर्शन को दे मतलब दूरदर्शन को देश भर के शहरों में पहुंचाने की शुरुआत 80 के दशक में हुई और इसकी वजह थी, थी दोस्तों 1982 में दिल्ली में आयोजित किए जाने वाले पहले एशियाई खेल, इसलिए दोस्तों वहाँ पर ये दिल्ली में दोस्तों जो शुरुआत थी वो हुई थी। अगला देखिएगा, एशियाई खेलों के दिल्ली में होने का एक लाभ यह भी हुआ कि श्वेत और श्याम देखने वाले दूरदर्शन रंगीन हो गया। फिर दूरदर्शन पर शुरू हुआ पारिवारिक कार्यक्रम हम लोग, जिसने लोकप्रियता के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। उन्नीस सौ चौरासी में देश के गांव-गांव में दूरदर्शन पहुंचने के लिए देश भर में दोस्तों हर दिन एक ट्रांसमीटर लगाया गया। अगला, उन्नीस सौ छिहत्तर में सरकार ने टीवी को ऑल इंडिया रेडियो से अलग कर दिया। तो आपसे पूछेगा टीवी को ऑल इंडिया रेडियो से कब अलग किया गया? उन्नीस सौ छिहत्तर में। उन्नीस सौ बयासी में पहली बार राष्ट्रीय टेलीविजन चैनल की शुरुआत हुई, ठीक है। तो आपसे पूछेगा राष्ट्रीय टेलीविजन की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ बयासी में। भारत में टेलीविजन पर पहला रंगीन प्रसारण पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बयासी को तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के भाषण के साथ हुआ। अस्सी से नब्बे के दशक में भारत दोस्तों जो था वो टेलीविजन के विस्तार का रास्ता खोलता चला गया। दोस्तों ये थी रेडियो, टीवी और आप सभी को पता है तार, डाक, इन सभी के बारे में जरूरी और महत्वपूर्ण वीडियो। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। Thanks for watching, have a great day.